Welcome to RS LEARNING. This is the second part of the matter. तो जो matter चल रहा था आपका physics का, है ना, class 6 की physics चल रही है, इसका ये सेकंड पार्ट है matter का। तो अगर आपने matter का जो फर्स्ट पार्ट है उसको नहीं देखा तो उसको देख लीजिएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। उसके बाद फिर ये वाला आप पार्ट देखिएगा। अगर आप डायरेक्ट ये वाला देख रहे हैं तो आपको इतना बेनिफिट नहीं मिलेगा, चीज़ें नहीं समझ में आएंगी, इसलिए आप फर्स्ट वाला पार्ट पहले देखिएगा, फिर इसके बाद सेकंड पार्ट है इसको देखिएगा। तो इसमें क्या बात करेंगे हम, किसकी बात करेंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड। क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड। तो सॉलिड की जो प्रॉपर्टीज हैं, फर्स्ट प्रॉपर्टी की बात करेंगे, सॉलिड है डेफिनेट शेप। क्या है, solids have a definite shape. और देखिएगा क्या है कि सॉलिड हैव डेफिनेट वॉल्यूम। इसके बाद क्या है, solid have a texture, solid have many free surface, solid है आर इनकम्प्रेसिबल। तो ये सारी जो प्रॉपर्टीज हैं एक एक करके इनके बारे में अच्छे समझेंगे कि किस तरह से जो प्रॉपर्टी है। फर्स्ट पहले बात करेंगे solid has a solid have a definite shape. तो क्या है, solid have a definite shape. तो किस तरह से डेफिनेट शेप होती है इसको समझिएगा। जैसे मॉलिक्यूल आपको मैंने पहले बताया था, फर्स्ट पार्ट में आपको बताया था कि मॉलिक्यूल्स क्या रहते हैं, वेरी टाइटली पैक्ड रहते हैं। क्या जो मॉलिक्यूल्स होते हैं सॉलिड के टाइटली पैक्ड रहते हैं, वेरी टाइटली पैक्ड रहते हैं। इस वजह से वो क्या करते हैं, वो मूव नहीं कर पाते हैं। तो मूव नहीं करने की वजह से जो सॉलिड्स होता है उसके पास डेफिनेट शेप रहता है। क्या रहता है, डेफिनेट शेप रहता है। जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल दे रखा है, आप समझ सकते हैं कि कॉइन है या फिर वुडन ब्लॉक है ना, ये क्या है, वुडन ब्लॉक दे रखा है, या आप कॉइन्स भी देख सकते हैं। तो ये क्या है, वुडन ब्लॉक है, वुडन ब्लॉक है। क्या ये अपने आप, जैसे कोई वुडन ब्लॉक है, क्या रूम टेम्परेचर पर, जो रूम का टेम्परेचर है नॉर्मली, तो उस पर क्या ये चेंज हो सकता है, इसकी शेप चेंज हो सकती है? नहीं हो सकती है। अब बात करते हैं जैसे कि रबर हो गया, रबर क्या इलास्टिक होती है। अगर रबर है तो आप अगर उस पर फोर्स, कोई फोर्स अप्लाइड करेंगे, एक्सटर्नल फोर्स अप्लाइड करेंगे, जब आपने फोर्स अप्लाई करेंगे तभी तो उसकी जो शेप है वो चेंज होगी। अब जैसे अगर आप फोर्स को आप क्या कर देंगे, रिमूव कर देंगे, तो रिटर्न अपनी जो ओरिजिनल पोजीशन है उस पर वो रबर आ जाएगा। तो ये है, तो सॉलिड में क्या है, सॉलिड आपका क्या है कि इसके पास डेफिनेट शेप रहता है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी की। क्या है कि solid has a definite volume, definite volume. तो वॉल्यूम क्यों डेफिनेट है कि अब देखिएगा कि जिस पर वो रखा हुआ है, मीन्स अगर आपकी कॉइन है या फिर आपका वुडन ब्लॉक है जो आपने पीछे देखा था, तो क्या है कि सेम अमाउंट ऑफ स्पेस उसने कवर कर रखा होता है। जिस पर टेबल पर रखा है या फिर वो फ्लोर पर रखा है, तो उसने सेम अमाउंट ऑफ स्पेस है उसको क्या कर रखा है, टेक कर रखा है। तो इस वजह से, इस वजह से ये प्रूफ होता है कि जो सॉलिड्स हैं उसका क्या रहता है, डेफिनेट वॉल्यूम रहता है। क्लियर है? तो डेफिनेट शेप भी रहता है और डेफिनेट वॉल्यूम भी रहता है। ठीक है, तो ये दोनों पॉइंट्स आप याद रखिएगा, दोनों जो प्रॉपर्टीज हैं इसकी याद रखिएगा। Solid have, solid have definite volume and solid have definite shapes.
क्लियर है? अब बात करते हैं सॉलिड हैव ए टेक्सचर। बात करते हैं टेक्सचर की। तो देखिएगा कि आप डिफरेंट डिफरेंट जो सॉलिड्स होते हैं उनको आप क्या कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट फील कर सकते हैं, टच करके आप फील कर सकते हैं। तो फील करेंगे तो क्या उनके पास डिफरेंट टेक्सचर्स होते हैं। जैसे कि अगर हम वुडन ब्लॉक की बात कर सकते हैं तो वुडन ब्लॉक क्या है, हार्ड भी रहता है आपकी, और भी बहुत सारी वुडन ब्लॉक्स हो सकते हैं, हार्ड भी रहेंगे, कुछ स्मूथ रहते हैं। अगर हम वूल की बात करेंगे तो वूल आपका क्या रहता है, सॉफ्ट रहता है और रफ रहता है, किसी तरह से रह सकता है। तो solid, solids have, solids have a texture. Clear है? अब बात करते हैं solid have many free surface. तो फ्री सरफेस क्यों रहते हैं? क्योंकि जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रहता है। इस वजह से जो मॉलिक्यूल हैं वो क्या करते हैं, मॉलिक्यूल फिक्स रहते हैं, वो मूव नहीं कर पाते हैं, एक दूसरे से वो दूर नहीं जा पाते, मूव नहीं कर पाते हैं। तो इस वजह से सॉलिड के पास क्या है, solid haves free surface, many free surface रहते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, देखिएगा, और अब बात करते हैं सॉलिड्स आर इनकम्प्रेसिबल। जैसा मैंने बताया था आपको कि जो सॉलिड्स के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनमें इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा रहता है, और स्पेस क्या है, बहुत कम रहता है, बिल्कुल ना के बराबर, बिल्कुल एक दूसरे से क्या चिपके हैं। तो अब इनको और क्या फर्दर इनको कैसे कंप्रेस कर सकते हैं आप, नहीं कंप्रेस कर सकते। तो जो स्पेस होता है वेरी क्लोजली पैक्ड रहते हैं, इस वजह से जो स्पेस रहता है बहुत कम रहता है, ये इनको फर्दर हम कंप्रेस नहीं कर सकते हैं। लेकिन ये क्या है कि एक्सपेंड कर सकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। किस तरह से, जब आप इनको हीट करेंगे या फिर कूल करेंगे। कोई भी सॉलिड है एक्सपेंड कर सकता है या कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है व्हेन, जब हम क्या करेंगे, इसको हीट करेंगे या फिर कूल करते हैं। तो इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। चलिए बात करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ लिक्विड। तो क्या है प्रॉपर्टीज, सेम प्रॉपर्टी सारे पढ़ेंगे। Liquids do not have definite shape but have, but have a definite volume. क्या है, डेफिनेट शेप नहीं रहता है लेकिन डेफिनेट वॉल्यूम रहता है। तो इसको देखिएगा कि जो मॉलिक्यूल्स है इसके, लिक्विड के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं लूजली पैक्ड रहते हैं, लूजली पैक्ड रहते हैं, और जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, क्या रहता है, एज कंपेयर टू सॉलिड थोड़ा सा कम रहता है, स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा रहता है। इस वजह से जो मॉलिक्यूल्स रहते हैं या आप बोल सकते हैं लूजली पैक्ड रहते हैं, तो फ्रीली मूव कर सकते हैं। जो मॉलिक्यूल्स हैं फ्रीली मूव कर सकते हैं, उनका मूवमेंट होता रहता है, ये स्लिप भी कर सकते हैं, स्लाइड भी कर सकते हैं एक दूसरे के ऊपर। इस वजह से इनका कोई भी शेप नहीं रहता है, डेफिनेट शेप नहीं रहता है, कोई भी डेफिनेट शेप नहीं रहता है। जिस कंटेनर में आप इसको रख देंगे उसकी कंटेनर की जो शेप है उसको ले लेते हैं। अब साथ में क्या है कि डेफ, लेकिन जो लिक्विड्स हैं क्या करते हैं, definite amount of shape contain करते हैं। इस वजह से क्या रहता है, डेफिनेट वॉल्यूम रहता है इनके पास, क्या रहता है, डेफिनेट वॉल्यूम रहता है। क्लियर है, देखिएगा। तो अब ये सारी चीज़ें हैं हाँ कि डेफिनेट इसके पास वॉल्यूम रहता है और डेफिनेट शेप है नहीं रहती है। तो इसको हम कैसे समझेंगे, एक एक्टिविटी है उसके थ्रू समझ सकते हैं। जैसे एक एक्टिविटी दे रखी है, एक्टिविटी नंबर फाइव। तो एक्टिविटी फाइव है, आपको क्या करना है, इसमें शो करना है कि जो लिक्विड्स होते हैं डेफिनेट वॉल्यूम रहता है बट डेफिनेट शेप नहीं रहता है। आपको मटेरियल लेना है, क्या क्या, एक बीकर लेना है, ये जो एक्टिविटीज़ आप घर पे कर सकते हैं इनको। देखिए बीकर लेना है, कॉनिकल फ्लास्क लेना है, एक आपको फ्लैट वाटर फ्लास्क लेना है और मेजरिंग सिलेंडर लेना है, साथ में वाटर आपको ले लेना है। तो इस तरह से ये एक्टिविटी आप मैं डायरेक्टली बता दे रहा हूँ। आपने क्या किया, फ्लैट वाटर फ्लास्क लिया, इसमें आपने वाटर को फिल्ड कर दिया, फिर कॉनिकल फ्लास्क लिया, इसमें फिल्ड कर दिया। तो आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट शेप वाटर की दिख रही हैं। वाटर की क्या है, डिफरेंट डिफरेंट शेप है। अब आपने बीकर लिया तो बीकर में क्या है, इसमें भी वाटर आपने फिल्ड किया तो वाटर की क्या है, इसमें भी डिफरेंट शेप दिख रही है। अब वही वाटर आपने क्या मेजरिंग सिलेंडर के अंदर डाला तो उसमें कुछ ना कुछ उसकी रीडिंग आ जाएगी। तो रीडिंग आई है। अब इसमें तो जो शेप थी डिफरेंट डिफरेंट थी, कोई आप शेप नहीं पता कर पा रहे थे, जो फ्लास्क था उसी की शेप को एक और कर ले रहा था, उसी को टेक कर ले रहा था वाटर। लेकिन यहाँ पर उसका क्या एक फिक्स क्या आया, वॉल्यूम निकल के आ गया। तो आप इस तरह से कह सकते हैं कि कोई भी शेप नहीं रहती है, डेफिनेट शेप नहीं रहती है लिक्विड, लिक्विड की, लेकिन डेफिनेट वॉल्यूम रहता है। तो ये सारी चीज़ें। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट देखिए कि liquid have tendency to flow means fluidity. क्या होती है फ्लूइडिटी? आपने देखा था इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, वीक रहता है, बहुत कम रहता है। इस वजह से जो मॉलिक्यूल्स हैं क्या कर सकते हैं, मूव, उनका मूवमेंट होता रहता है, वो स्लाइड कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, स्लिप कर सकते हैं। तो आप इस वजह से बोल सकते हैं कि जो लिक्विड्स हैं, सारे लिक्विड्स, लिक्विड्स क्या जनरली फ्लो कर सकते हैं, इसके अंदर टेंडेंसी होती है किसकी, फ्लो करने की, due to weak intermolecular force of attraction. बात करते हैं कि liquids can, can not be compressed much. Liquid को क्या कंप्रेस नहीं किया जा सकता, ज़्यादा कंप्रेस नहीं किया जा सकता है। जैसा आपने देखा था weak intermolecular force of attraction, weak है, ऐसा तो नहीं है बिल्कुल है नहीं, लेकिन वीक है। क्या है कि उसकी वजह से स्पेस थोड़ा सा रहता है, ज़्यादा है एज कंपेयर टू सॉलिड। तो क्या है कि स्पेस ज़्यादा है, ये ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा बिल्कुल क्लोज्ड है, थोड़ा सा दूर रहते हैं एज कंपेयर टू अगर सॉलिड से बात कंपेयर कर रहे हैं हम लोग, तो क्या कर सकते हैं, इनको कंप्रेस्ड कर सकते हैं, एक स्मॉल एक्सटेंट तक हम इनको कंप्रेस्ड कर सकते हैं। ठीक है, तो लिक्विड क्या है, liquids can not be compressed much, मतलब ज़्यादा कंप्रेस नहीं कर सकते, थोड़ा बहुत इनको कंप्रेस्ड हम कर सकते हैं। ठीक है, देखिएगा अब इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि लिक्विड, जो लिक्विड्स है फ्री सरफेस। अगर फ्री सरफेस की बात करेंगे तो एक ही फ्री सरफेस रहता है। जैसे कि अगर कोई कंटेनर है, यहाँ पर कंटेनर में आपने फिल कर दिया लिक्विड को, तो ऊपर वाला क्या है, सरफेस फ्री है। तो इस तरह से आप बोल सकते हैं एयर के कॉन्टैक्ट में ऊपर वाला सरफेस, तो बोल सकते हैं लिक्विड के पास क्या है कि एक ही फ्री सरफेस रहता है, टॉप एट टॉप पर रहता है, फ्री सरफेस रहता है लिक्विड के पास, ओनली वन। आप देखिएगा कि प्रॉपर्टी की बात करेंगे, गैसेस की प्रॉपर्टी की बात करेंगे, तो देखिएगा गैसेस में क्या है, gases have neither a definite shape nor a definite volume, ना तो कोई डेफिनेट शेप रहता है ना ही डेफिनेट वॉल्यूम रहता है। अब देखा कि आपने जो गैसेस उसमें मैंने बताया था कि इंटरमोलिकुलर फोर्स जो क्या है, इंटरमोलिकुलर फोर्स क्या है, ना के बराबर रहता है, नेग्लिजिबल रहता है। इस वजह से जो स्पेस रहता है काफ़ी ज़्यादा रहता है। स्पेस क्या, इंटरमोलिकुलर स्पेस जो मॉलिक्यूल्स हैं काफ़ी दूर दूर रहते हैं, स्पेस बहुत ज़्यादा रहता है, फ्रीली मूव कर सकते हैं।
जिस कंटेनर में आपने फिल्ड कर दिया उसमें क्या है, फ्रीली मूव करते रहते हैं, वह पूरा का पूरा जो कंटेनर है उसकी स्पेस को ऑक्यूपाई कर लेते हैं। तो इस वजह से इनका ना तो कोई शेप रहता है, ना ही कोई साइज रहता है, और ना ही कोई डेफिनेट वॉल्यूम रहता है जो कि इन्होंने ऑक्यूपाई कर रखा है। किसका ऑक्यूपाई करते हैं, ये कंटेनर का वॉल्यूम को ऑक्यूपाई कर लेते हैं। तो इसको देखो एक समझ सकते हैं, एक्टिविटी के बेसिस पर समझ सकते हैं कि gases have neither a definite shape nor a definite volume, कुछ भी नहीं होता इसके पास डेफिनेट। तो देखिएगा क्या है कि एक्टिविटी समझ सकते हैं। एक्टिविटी में आपने क्या लिया, एक आपने, अ, इसमें एक, एक वॉल्यूम, अ, बैल-, अ, बैलून लिया, ठीक है, बैलून लिया। तो बैलून आपने डिफरेंट डिफरेंट शेप के लिए, कई सारे लिए, एक नहीं कई सारे लिए, डिफरेंट डिफरेंट शेप के लिए। अब आपने क्या किया, इन्फ्लेंट किया इनको एयर के साथ, जैसे आप, अ, उन फुलाते नहीं, मुंह से फुलाते हैं, बर्थडे वगैरह में आपने देखा होगा, तो मुंह से इनको फुलाया तो डिफरेंट डिफरेंट शेप के बैलून इस तरह से बन के हो गए। अब जो बैलून है, बैलून में क्या है, एयर फिल्ड है, एयर भरी हुई है। तो इसका मतलब आप क्या कर सकते हैं कि लगा सकते हैं, ये जो कंक्लूजन है वो आप निकाल सकते हैं कि जो गैसेस है, गैसेस का कोई डेफिनेट शेप नहीं है। क्यों? क्योंकि जो आपने क्या एयर में भी क्या है, गैसेस है बहुत सारी, आप मुँह से फूंक रहे हो, क्या है, एयर है, एयर का मतलब क्या है, वो गैसेस है। तो गैसेस का क्या है, कोई डेफिनेट शेप नहीं है, जो जिस टाइप का बैलून होगा उसी टाइप की शेप को ऑक्यूपाई कर लेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, अब इसके पास कोई भी इसका ना तो शेप है और ना ही इसका कोई डेफिनेट वॉल्यूम रहता है, ठीक है। They take the shape of the container they occupy, जो कंटेनर की शेप है उसको ऑक्यूपाई कर लेते हैं। अब देखिएगा कि gases have definite, uh, sorry, gases have maximum fluidity, maximum fluidity है और कैपेसिटी टू फ्लो, ये इनके पास क्या है, डेफिनेट, uh, सॉरी मैक्सिमम फ्लूइडिटी है, ज़्यादा ये फ्लू, जो फ्लूइडिटी है बहुत ज़्यादा है और फ्लो भी कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं, आपने देखा था कि इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, ना के बराबर है, और जो स्पेस है बहुत ज़्यादा है, तो फ्रीली जो मॉलिक्यूल्स हैं गैसेस के फ्रीली मूव कर सकते हैं, ईजिली मूव कर सकते हैं, आसानी से मूव कर सकते हैं। बात करते हैं gases are highly compressible. Highly compressible का मतलब क्या है कि आपने देखा कि स्पेस क्या है, इंटरमोलिकुलर जो स्पेस है, इंटरमोलिकुलर जो स्पेस है क्या बहुत ज़्यादा है, इतने दूर दूर हैं, तो इनको पास में लाने के लिए क्या करें, कंप्रेस ही तो करेंगे, तो ईजिली इनको कंप्रेस हम कर सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा एलपीजी का नाम सुना होगा, liquid petroleum, liquefied petroleum gas, क्या है, liquefied petroleum gas. CNG का नाम सुना होगा, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, क्या है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो इनमें क्या होता है, छोटे से सिलेंडर के अंदर, छोटे से सिलेंडर के अंदर बहुत ज़्यादा जो गैसेस है उनको हम क्या करते हैं, कंप्रेस करते हैं और उनको हम कंप्रेस करके फिल कर सकते हैं, ठीक है, छोटे सिलेंडर में, और फिर हम फर्दर उनको यूज करते हैं। तो आपने नाम सुना होगा कि इनका एलपीजी और सीएनजी का नाम सुना होगा, तो इससे आप समझ सकते हैं। तो gases are highly compressed, compressible, highly compressible होते हैं, हम इनको ज़्यादा कंप्रेस्ड कर सकते हैं।
बात करते हैं कि अब फ्री स्पेस की बात करते हैं। Gases have no free space, कोई भी फ्री स्पेस नहीं रहता है। क्यों? क्योंकि गैसेस क्या है, क्विकली मूव करते रहते हैं, किसी सभी डायरेक्शन में मूव करते रहती हैं, ठीक है, क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तो बिल्कुल ना के बराबर है, रैंडमली जो मोशन है मॉलिक्यूल्स का वो मूव करते रहते हैं। इस वजह से गैसेस के पास कोई भी फ्री सरफेस नहीं रहता है, कोई फ्री सरफेस नहीं रहता है। अब देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करेंगे, distinguishing property of the solid liquid gas. इससे आपको सारी जो सॉलिड लिक्विड गैस में जो डिफरेंस है, जो कंपैरिजन है, सारे आपको क्लियर हो जाएंगे किस तरह से चीज़ें आती हैं। देखिए अब तो प्रॉपर्टीज है सॉलिड लिक्विड गैस के लिए, एक आपको ये समझो कि पूरा इसका होल एनालिसिस है सॉलिड लिक्विड गैस का, तो आप क्लियर ये चीज़ें समझ सकते हैं। देखिएगा अगर शेप की बात करेंगे तो सॉलिड के अंदर क्या होता है, डेफिनेट शेप रहता है, लेकिन लिक्विड की बात करेंगे कोई भी शेप नहीं रहता है, और गैस की बात करेंगे इसके अंदर भी कोई भी शेप नहीं रहता है। लिक्विड में क्या है, जिस कंटेनर में आपने रखा उसकी जो, अ, कंटेनर का जो शेप है उसको ऑक्यूपाई कर लेते हैं। सेम इसमें भी गैसेस में भी जिस कंटेनर में रखा तो उसी की शेप को टेक कर लेते हैं। बात करते हैं वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम क्या है, सॉलिड तो डेफिनेट वॉल्यूम रहता है, लिक्विड का भी डेफिनेट वॉल्यूम रहता है, लेकिन गैसेस के पास ना ही डेफिनेट वॉल्यूम रहता है और ना ही कोई डेफिनेट शेप रहता है। ये सारी चीज़ें हैं। अब इसके बाद कि जो वॉल्यूम की बात करेंगे, गैसेस में अगर जिस कंटेनर में रखा तो उसी कंटेनर का जो वॉल्यूम है उसको क्या कर लेते हैं, टेक कर लेते हैं, ठीक है। बात करते हैं कंप्रेसिबिलिटी, तो कंप्रेसिबिलिटी सॉलिड में क्या है, सॉलिड जनरली नॉट कंप्रेसिबल, देखा है कि कंप्रेस नहीं होते हैं, क्यों? क्योंकि इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा रहता है, है ना, स्पेस बहुत कम रहता है, इसलिए फर्दर इनको कंप्रेस नहीं किया जा सकता है। लिक्विड की बात करेंगे, लिक्विड स्लाइटली कंप्रेसिबल होते हैं, लेकिन गैसेस की बात करेंगे ये हाईली कंप्रेसिबल रहते हैं, जैसा आपने वो जो ऊपर देखा था हाईली कंप्रेसिबल होते हैं। फ्लूइडिटी की बात करेंगे तो फ्लूइडिटी सॉलिड क्या होते हैं, रिजिड होते हैं, फ्लूइड जो फ्लो है वो नहीं कर सकते हैं, लेकिन लिक्विड है, लिक्विड क्या कर सकते हैं, फ्लो कर सकते हैं, और गैसेस है इजीली फ्लो कर सकते हैं, किसी भी डायरेक्शन में ये फ्लो कर सकते हैं। बात करते हैं फ्री सरफेस की, तो फ्री सरफेस सॉलिड के पास बहुत सारे मैनी फ्री सरफेसेस रहते हैं, लिक्विड के पास सिर्फ टॉप वाला फ्री सरफेस रहता है, ऊपर वाला only one free surface. Gases के पास कोई भी फ्री सरफेस नहीं रहता है, क्योंकि जो मॉलिक्यूल्स है सभी ऑल डायरेक्शन में मूव करते रहते हैं। बात करते हैं स्पेस की, space between the molecule. Space की बात करेंगे तो स्पेस क्या रहता है, जो सॉलिड की बात करेंगे सॉलिड में क्या नेग्लिजिबल स्पेस रहता है, और लिक्विड की बात करेंगे तो इनमें क्या है कि सम स्पेस रहता है, और गैसेस की बात करेंगे जो पार्टिकल्स जो मॉलिक्यूल्स होते हैं काफ़ी दूर दूर होते हैं, लॉट ऑफ स्पेस रहता है। किस वजह से, आप यहाँ से भी समझ सकते हैं इंटरमोलिकुलर जो फोर्स है वो क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या अट्रैक्शन बिटवीन द मॉलिक्यूल क्या रहता है, स्ट्रॉन्ग रहता है, और किसमें, सॉलिड में। लिक्विड में क्या रहता है, strong not so strong as compare to अगर सॉलिड से करेंगे तो कम रहता है थोड़ा सा, और गैसेस में वीक रहता है, काफ़ी वीक रहता है।
मूवमेंट की बात करेंगे, मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स, तो इसमें अगर सॉलिड की बात करेंगे सिर्फ इसमें क्या करते हैं, वाइब्रेट करते हैं। जो पोजीशन है मीन पोजीशन, जिसको बोलते हैं मीन पोजीशन, मीन पोजीशन के अबाउट ये वाइब्रेट करते रहते हैं। अब बात करते हैं लिक्विड की, तो लिक्विड क्या है, move around within the liquid. ये जो मॉलिक्यूल्स हैं लिक्विड के अंदर ही मूव करते रहते हैं। बात करते हैं कि गैसेस की, move freely in all direction, किसी भी डायरेक्शन में जो मॉलिक्यूल्स हैं गैसेस के वो मूव कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें। अब इसके बाद एक जो एक्टिविटी है, लास्ट एक्टिविटी है इस टॉपिक की, इसको समझिएगा क्या है कि इस एक्टिविटी से आप, अ, शो कर सकते हैं कि solid, solid can not be compressed, liquid can be compressed, liquid can be compressed a little, थोड़ा सा इनको कंप्रेस कर सकते हैं, लेकिन जो गैस है, gas can be compressed easily, gases को ईजिली कंप्रेस्ड कर सकते हैं। आपको क्या करना है, एक थ्री ट्वेंटी एम एल, अ, सिरिंज लेना है, एक रबर कॉर्क लेना है और सैंड, इसके बाद, अ, वाटर और वैसलीन, ये सारी चीज़ें लेनी है। तो क्या करना है, एक मैं तो यहाँ पर जो नोजल दिख रहा है, नोजल पे आपको रबर कॉर्क लगा देना है, तीनों सिरिंज में र-, अ, जो रबर कॉर्क है आपने लगा दिया। इसके बाद इसमें क्या है, सॉलिड है, इसमें आपने सॉलिड को फिल्ड किया और इसमें क्या है, लिक्विड को फिल्ड किया और इसको आपने इम्प्टी रखा। इम्प्टी मतलब इम्प्टी नहीं है, इम्प्टी में भी गैस है, गैस क्या एयर है, एयर में क्या बहुत सारी गैसेस हैं। अब क्या करेंगे, जो पिस्टन है, ये पिस्टन है, इसको क्या करेंगे, इसको इस तरह से पुश करेंगे, तीनों को पुश करेंगे। तो इस पे आप देखेंगे, इसको जब पुश करेंगे आप पुश नहीं कर सकते, आप इसको पुश नहीं कर पाएंगे। लेकिन जो लिक्विड है थोड़ा सा आप इसको, अ, हल्का सा लिटिल आपको आप इसको प्रेस कर सकते हैं, जब आप, अ, जो प्रेशर है, जो फोर्स है इसमें अप्लाई करेंगे, मीन स्लाइटली आप इसको प्रेस कर पाएंगे। लेकिन अगर हम बात करेंगे गैसेस की, तो गैसेस को, गैसेस वाली जो पिस्टन है उसको आप, अ, प्रेस करेंगे तो ईजिली आप प्रेस कर सकते हैं, ठीक है। आप इसको पुश करेंगे तो प्रेस हो जाएगी ईजिली। तो इस तरह से जो कंक्लूजन है आप निकाल सकते हैं। तो कंक्लूजन क्या है कि इस ऑब्जर्वेशन से आप समझ सकते हैं, ये तो कंप्रेस्ड, इसे जब करेंगे आप प्रेस करेंगे पुश करेंगे तो इजीली नहीं हो रहा है, लेकिन ये, ये थोड़ा सा होगा और ये काफ़ी पूरा का पूरा ये कंप्रेस्ड अच्छे से ईजिली हो पाएगा, पुश आप इजीली कर पाएंगे। तो इसका मतलब क्या है कि जो गैसेस हैं, गैसेस क्या है, हाईली कंप्रेसिबल, गैसेस क्या है, हाईली कंप्रेसिबल। लिक्विड क्या है, लिक्विड स्लाइटली कंप्रेसिबल होती हैं। अगर सॉलिड की बात करें, सॉलिड क्या रहते हैं, इनकम्प्रेसिबल। सॉलिड्स क्या है, सॉलिड्स आर इनकम्प्रेसिबल। तो इस एक्टिविटी से आप कंप्रेसिबिलिटी को चेक कर सकते हैं, किसके लिए, सॉलिड लिक्विड गैस तीनों के लिए। तो ये सारी चीज़ें हैं। This is the whole analysis of this, uh, topic. ये फर्स्ट चैप्टर ये खत्म हो गया आपका, ये matter है, ठीक है। फर्स्ट पार्ट था इसका और सेकंड पार्ट ये वाला है। तो दोनों को आप अच्छे से देखिएगा। आपको चीज़ें अगर नहीं समझ में आए तो आप कोई भी डाउट है आप कमेंट करिएगा, विदाउट कोई हेजिटेशन आप कमेंट करिएगा, आपकी चीज़ें सारी क्लियर करूँगा मैं, ठीक है। और अगर अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करिएगा, अगर नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि, और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि जो भी अपडेट्स हैं, जो भी नोटिफिकेशंस हैं आपको सारे मिलते रहें। Now thank you for watching.